Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel StudyGlows पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम वीकली करंट अफेयर स्टार्ट करने वाले हैं। 2 October है आज, संडे का दिन है और वीकली करंट अफेयर हम करने वाले हैं। वीक के अंदर जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होते हैं हम इस सेशन में उन्हें रिवाइज कर लेते हैं, तो आप इसे रिवीजन सेशन भी बोल सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, पहले भारत ग्रैंड प्रिक्स 2023 मोटो जीपी दो पहिया चैंपियनशिप रेस की जो मेजबानी है ये कौन सा शहर करेगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये ग्रेटर नोएडा उत्तर प्रदेश करने वाला है। भारत अगले साल ग्रेटर नोएडा के बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट पर पहली मोटो ग्रैंड प्रिक्स विश्व चैंपियनशिप रेस की मेजबानी करेगा, जिसे ग्रैंड प्रिक्स ऑफ भारत नाम दिया गया है। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, उच्च रक्तचाप नियंत्रण पहल के लिए किस देश ने UN inter agency task force और WHO प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल पुरस्कार 2022 जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये इंडिया ने जीता है, 20 का करेक्ट आंसर है। भारत उच्च रक्तचाप नियंत्रण पहल इंडिया हाइपरटेंशन जो कंट्रोल इनिशिएटिव है, इन्होंने संयुक्त राष्ट्र 2022 UN inter agency task force और प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल पुरस्कार पर WHO विशेष कार्यक्रम पुरस्कार इन्होंने जीता है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र महासभा की 77वीं बैठक कहाँ पर आयोजित हुई है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये न्यूयॉर्क अमेरिका के अंदर हुई है। सी इसका करेक्ट आंसर है। फोर नंबर क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने पीएम केयर्स फंड का नया ट्रस्टी किसे नियुक्त किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये Kariya Munda, former deputy speaker of Lok Sabha ये हैं। सेकंड नंबर पे है रतन टाटा, सीनियर इंडस्ट्रियलिस्ट ये हैं। और थर्ड है केटी थॉमस जो फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट जज है। तो इसका डी करेक्ट आंसर होगा। इन तीनों को जो पीएम केयर्स फंड है इस, इनका जो नया ट्रस्टी है ये नियुक्त किया गया है। फाइव नंबर क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना के लिए दो स्वदेशी डाइविंग सपोर्ट वेसल्स निस्तार और निपुण को लॉन्च किया गया है। इन डाइविंग सपोर्ट वेसल्स का जो निर्माण है ये किस कंपनी ने किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा जो है ये किया गया है, विशाखापट्टनम के अंदर ये है। ए इसका करेक्ट आंसर है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, 2023 तक भारत की सबसे लंबी नदी क्रूज सेवा किन दो स्थानों के बीच में शुरू की जाएगी? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये की जाएगी वाराणसी उत्तर प्रदेश और जो बोगीबील है असम के अंदर, इनके बीच में जो है शुरू की जाएगी।
सेवन नंबर क्वेश्चन है, मोरक्को के मराकेश में आयोजित विश्व पैरा एथलेटिक्स ग्रैंड प्रिक्स 2022 में भारतीय एथलेटों ने जो कुल कितने पदक इन्होंने जीते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, इन्होंने जीते हैं टोटल जो है 19 जो मेडल्स है ये जीते हैं। भारत ने मोरक्को के मराकेश में आयोजित विश्व पैरा एथलेटिक्स ग्रैंड प्रिक्स 2022 में 19 पदक जीते हैं, जिनमें आठ जो है ये गोल्ड मेडल है और आठ ही सिल्वर मेडल इन्होंने जीते हैं और तीन इन्होंने जो है ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। तो टोटल जो इन्होंने है 19 जो मेडल्स है ये जीते हैं। एट नंबर क्वेश्चन है, भारत और किस देश के तटरक्षक बल के बीच में अभ्यास ज़ीरो वन ट्वेंटी टू नामक संयुक्त अभ्यास आयोजित हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये भारत और जो अमेरिका की कोस्ट गार्ड है इसके बीच में हुआ है। बीस का करेक्ट आंसर होगा। भारतीय तटरक्षक बल के सद्भावना यात्रा पर अमेरिकी तटरक्षक कटर मिडगेट की चेन्नई की चार दिवसीय यात्रा समाप्त हो गई है और यात्रा के दौरान यूएससीजी जहाज़ ने 16 से 19 सितंबर तक भारतीय तटरक्षक बल के समकक्षों के बीच में वीबीएसएस क्रॉस डेक यात्राओं, वॉलीबॉल मैचों पर पेशेवर आदान प्रदान किया है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, आईसीसी के द्वारा किए गए नए बदलावों के अनुसार वनडे और टेस्ट में एक बल्लेबाज को गेंद का सामना करने के लिए कितने समय के अंदर तैयार करना होगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, इनको दो मिनट के अंदर जो है ये तैयार होना होगा। सी इसका करेक्ट आंसर है। आईसीसी के नए नियमों के अनुसार अब खिलाड़ियों को वनडे और टेस्ट में दो मिनट के अंदर स्ट्राइक पर गेंद खेलने के लिए तैयार होना होगा। टेन नंबर क्वेश्चन है, किस संस्थान ने लगातार चौथी बार राष्ट्रीय ऊर्जा अग्रणी पुरस्कार 2022 जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये जीता है राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड के विशाखापट्टनम के द्वारा। डी इसका करेक्ट आंसर होगा। राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड ने राष्ट्रीय ऊर्जा नेता पुरस्कार और उत्कृष्ट ऊर्जा कुशल इकाई पुरस्कार जो है ये जीता है और ये लगातार चौथी बार था जब संगठन को भारतीय उद्योग परिसंघ गोदरेज ग्रीन बिजनेस सेंटर के द्वारा लगातार छठी बार राष्ट्रीय ऊर्जा नेता पुरस्कार और छठी बार उत्कृष्ट ऊर्जा कुशल इकाई पुरस्कार मिला है। इलेवन नंबर क्वेश्चन है, national centre for good governance के जो नए न्यू डायरेक्टर है ये कौन बन गए हैं? तो इनका करेक्ट आंसर होगा, ये बन गए हैं भरत लाल। बीस का करेक्ट आंसर है। गुजरात कैडर के सेवानिवृत्त अधिकारी जो है भरत लाल, इनको राष्ट्रीय सुशासन केंद्र का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 में मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ये करने वाला है साउथ अफ्रीका, ये इसका करेक्ट आंसर है। और इस सम्मेलन का जो उद्देश्य होगा ये ब्रिक्स देशों और अन्य उभरती और विकासशील अर्थव्यवस्थाओं की सतत विकास की मूलभूत परियोजनाओं के लिए वित्तीय संसाधन जुटाना होगा। थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, विश्व का सबसे ऊंचा 280 मीटर जो ऊंचा पुल है ये कहाँ पर बनाया जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बनाया जा रहा है कालका शिमला नेशनल हाईवे के ऊपर हिमाचल प्रदेश के अंदर। हिमाचल में कालका शिमला नेशनल हाईवे पर एन एच ए आई ने विश्व रिकॉर्ड बनाने की तैयारी की है। हाईवे के आखिरी छोर में कैथली घाट और शिमला के बीच विश्व का सबसे ऊंचा जो पुल है ये बनने जा रहा है। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है, Max Life Insurance Company Limited के जो नए ब्रांड एम्बेसडर है ये कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बन गए हैं रोहित शर्मा और उनकी जो पत्नी है रितिका सजदे, ये बन गई है। सी इसका करेक्ट आंसर है। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, भारत का पहला डंगोग संरक्षण रिजर्व किस राज्य को में अनुसूचित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये तमिलनाडु के अंदर किया गया है, इसका करेक्ट आंसर है। भारत का जो पहला डुंगोग संरक्षण रिजर्व तमिलनाडु में अधिसूचित किया गया है और ये रिजर्व तमिलनाडु के तटीय क्षेत्र पाक खाड़ी में स्थापित किया गया है। डुंगोंग कंजर्वेशन रिजर्व 448 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है। 16 नंबर क्वेश्चन है, लोगों को पुलिस की विभिन्न योजनाओं के प्रति जागरूक करने के लिए सामुदायिक पुलिस पहल और वी केयर पहल को किसने शुरू किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये शुरू किया है वी के सक्सेना ने, ये लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ दिल्ली है। डी इसका करेक्ट आंसर है। सेवा दिवस के अवसर पर उप राज्यपाल जो है विनय कुमार सक्सेना, इन्होंने इंडिया गेट के कर्तव्य पथ पर वी केयर और सामुदायिक पुलिस पहल नाम से दिल्ली पुलिस की जो कम्युनिटी पुलिसिंग पहल है इसका उद्घाटन इन्होंने किया है। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है, भविष्य के प्रक्षेपण वाहनों को शक्ति प्रदान करने के लिए इसरो ने हाइब्रिड मोटर का कहां से सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, इसका जो परीक्षण है ये इसरो प्रोपल्शन कॉम्प्लेक्स महेंद्रगिरी तमिलनाडु से किया गया है। बीस का करेक्ट आंसर है। एटीन नंबर क्वेश्चन है, केंद्रीय विदेश और शिक्षा राज्य मंत्री डॉक्टर आर के रंजन ने भारत की पहली तैरती फोटो प्रदर्शनी का जो उद्घाटन है ये कहाँ पर किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये लोकटक जो लेक है मणिपुर के अंदर यहाँ पे किया गया है। बीस का करेक्ट आंसर है। 19 नंबर क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने लोक मंथन कार्यक्रम के तीसरे संस्करण का जो उद्घाटन है ये कहाँ पर किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये किया गया है गुवाहाटी असम के अंदर। सी इसका करेक्ट आंसर है। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट ने भारतीय ओलंपिक संघ के संविधान में संशोधन और निर्वाचक मंडल तैयार करने के लिए किसे नियुक्त किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये नियुक्त किया गया है एल नागेश्वर राव को, फॉर्मर जज ये हैं, ए इसका करेक्ट आंसर है। सुप्रीम कोर्ट ने भारतीय ओलंपिक संघ के संविधान में संशोधन और निर्वाचक मंडल तैयार करने के लिए शीर्ष अदालत के जो पूर्व न्यायाधीश है, न्यायमूर्ति है, एल नागेश्वर राव को नियुक्त किया है। 21 नंबर क्वेश्चन है, भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद के जो नए महानिदेशक है ये कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये बन गए हैं राजीव बहल। बीस का करेक्ट आंसर है। डॉक्टर राजीव बहल को तीन साल की अवधि के लिए भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। 22 नंबर क्वेश्चन है, राज्य के लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करने के लिए किस राज्य सरकार ने C M H I S नामक अपनी स्वास्थ्य बीमा योजना शुरू की है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये योजना शुरू की गई है नागालैंड के अंदर। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नागालैंड राज्य सरकार एक अक्टूबर को मुख्यमंत्री स्वास्थ्य बीमा योजना नाम से अपनी स्वास्थ्य बीमा योजना शुरू करने वाली है। 23 नंबर क्वेश्चन है, महिलाओं और लड़कियों की सुरक्षा के लिए हमर बेटी हमर मान नामक अभियान को किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये शुरू किया गया है छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट के द्वारा। ए इसका करेक्ट आंसर है। हमर बेटी हमर मान अभियान के तहत छत्तीसगढ़ राज्य पुलिस की महिला अधिकारी और कर्मचारी प्रदेश के सभी जिलों के स्कूल कॉलेजों में जाकर बेटियों को उनके कानूनी अधिकार की जो जानकारी है ये देगी। 24 नंबर क्वेश्चन है, हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये दिलीप टिर्की बन गए हैं और टिर्की पहले से ही अध्यक्ष बनने के लिए जो है प्रबल दावेदार थे। 25 नंबर क्वेश्चन है, किस भारतीय लेखिका और कवयित्री ने पीएन जर्मन हरमन कैस्टन पुरस्कार 2022 जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये है मीना कंडासामी, इन्होंने ये जीता है। ए इसका करेक्ट आंसर है। भारतीय कार्यकर्ता और लेखक कवि मीना कंडासामी को हरमन कैस्टन पुरस्कार 2022 के प्राप्तकर्ता के रूप में घोषित किया गया है, जो जर्मन के डार्मस्टेट में पेन सेंटर के द्वारा दिया जाता है। 26 नंबर क्वेश्चन है, नवजात मृत्यु दर कम करने के लिए किस राज्य सरकार ने सरकारी अस्पतालों में सांस नामक वायुदाब मशीन का उपयोग करने की मंजूरी दी है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये असम गवर्नमेंट ने दी है। सी इसका करेक्ट आंसर है। सांस नामक विशेष उपकरण का उपयोग करके शिशु मृत्यु दर को कम करने के लिए एक पायलट परियोजना की सफलता के कारण असम सरकार ने अपने सभी अस्पतालों में बेंगलोर स्थित स्टार्टअप के द्वारा निर्मित वायुदाब मशीन का उपयोग करने का निर्णय लिया है। 27 नंबर क्वेश्चन है, एशिया पाम ऑयल अलायंस के पहले अध्यक्ष कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये बन गए हैं अतुल चतुर्वेदी। सी इसका करेक्ट आंसर है। Atul Chaturvedi Asian palm oil alliance के पहले अध्यक्ष के रूप में चुने गए हैं और एशिया के पाँच प्रमुख पाम तेल आयात करने वाले देशों के शीर्ष खाद्य तेल उद्योग संघ पहली बार एशियन पाम ऑयल अलायंस बनाने के लिए एक साथ आए हैं। 28 नंबर क्वेश्चन है, भारत की पहली फुल आर्म ट्रांसप्लांट सर्जरी किस हॉस्पिटल के अंदर की गई है? तो ये किया गया है अमृता हॉस्पिटल कोची के अंदर। देश में पहली बार दो मरीजों के पूरे हाथ मतलब फुल आर्म का जो ट्रांसप्लांट है ये हुआ है और केरल के कोची में जो अमृता हॉस्पिटल है इन्होंने ये इतिहास रचा है। 29 नंबर क्वेश्चन है, किस सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी को बारहवीं महारत्न कंपनी का जो दर्जा है ये प्रदान किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये rural electrification corporation limited REC new Delhi को मिला है। डी इसका करेक्ट आंसर है होगा। सरकारी सेक्टर की कंपनी आरईसी लिमिटेड को महारत्न का दर्जा मिल गया है और आरईसी महारत्न का खिताब पाने वाली बारहवीं कंपनी है। इसके अलावा देश में तेरह नवरत्न और चौहत्तर मिनी रत्न central central public sector enterprises शामिल है। थर्टी नंबर क्वेश्चन है, इतिहास में पहली बार किस राज्य की विधानसभा में महिला विधानसभा सदस्यों के लिए पहले दिन एक विशेष सत्र का जो आयोजन है ये किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये उत्तर प्रदेश के अंदर किया गया है, सी इसका करेक्ट आंसर होगा। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, mini Ratna company RailTel corporation of India limited के जो नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक है ये कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बन गए हैं संजय कुमार। देश की सबसे बड़ी तटस्थ दूरसंचार बुनियादी ढांचा प्रदाता कंपनियों में से एक RailTel corporation of India limited के नए अध्यक्ष और जो प्रबंध निदेशक है ये संजय कुमार ने अपना जो कार्यभार है ये संभाल लिया है। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, गणित श्रेणी में ब्रेक थ्रू पुरस्कार 2023 जिसे ऑस्कर ऑफ साइंस के नाम से जाना जाता है, इनसे किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये मिला है डैनियल स्पीलमैन को मिला है। डी इसका करेक्ट आंसर है, यूएसए के ये हैं। डैनियल स्पीलमैन को सैद्धांतिक कंप्यूटर विज्ञान और गणित में कई खोजों के लिए गणित में 2023 के निर्णायक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। 33 नंबर क्वेश्चन है, भूस्खलन का पता लगाने के लिए भारत का पहला हिमस्खलन निगरानी रडार किस राज्य में स्थापित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये किया गया है सिक्किम के अंदर। ए इसका करेक्ट आंसर होगा।
हिमस्खलन निगरानी रडार को भारतीय सेना और जो रक्षा भू सूचना विज्ञान और अनुसंधान प्रतिष्ठान के द्वारा उत्तरी सिक्किम में 15,000 फीट की ऊंचाई पर स्थापित किया गया है। और ये जो रडार है ये तीन सेकंड के अंदर जो हिमस्खलन का पता लगाने की क्षमता रखता है, जिससे कि अत्यधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में सैनिकों और नागरिकों के साथ साथ वाहनों को बचाने के अंदर मदद मिलेगी। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान नई दिल्ली के जो नए निदेशक है ये कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बन गए हैं डॉक्टर रणदीप गुलेरिया की जगह लेंगे तो इसका करेक्ट आंसर होगा एम श्रीनिवास ये बन गए हैं, बीस का करेक्ट आंसर होगा। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, वैश्विक वित्तीय केंद्र सूचकांक के बत्तीसवें संस्करण में दुनिया के सबसे पसंदीदा वित्तीय केंद्र के रूप में कौन सा शहर लगातार चौथी बार शीर्ष स्थान पे रहा है? तो ये रहा है न्यूयॉर्क जो है ये इसके अंदर शीर्ष पे रहा है। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, बतकम्मा महोत्सव 2022 किस राज्य में शुरू हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर हो ये तेलंगाना के अंदर मनाया जाता है, सी इसका करेक्ट आंसर है। जो बतुकम्मा जो को तेलंगाना का सबसे प्राचीन लोक पर्व माना जाता है और इसी वजह से तेलंगाना बनने के तुरंत बाद केसीआर सरकार ने शारदीय नवरात्र के समय मनाए जाने वाले इस पर्व को राजकीय त्योहार का दर्जा दे दिया था। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, किस भारतीय मूल की महिला ने पहला महारानी एलिजाबेथ द्वितीय पुरस्कार 2022 जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये जीता है सुएला ब्रेवरमैन के द्वारा जीता गया है, इसका करेक्ट आंसर है। ब्रिटेन में भारतीय मूल की ये गृह मंत्री है सुएला ब्रेवरमैन, इन्होंने पहला महारानी एलिजाबेथ द्वितीय वुमन ऑफ द ईयर जो पुरस्कार है ये जीता है। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है, ओरिएंटल और दक्षिण एशियाई अध्ययन के लिए भारत विद्या नामक ऑनलाइन शिक्षण मंच को किसने लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये लॉन्च किया है निर्मला सीतारमन के द्वारा, बीस का करेक्ट आंसर है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने पुणे में ओरिएंटल और दक्षिण एशियाई अध्ययन के लिए एक ऑनलाइन शिक्षण मंच भारत विद्या लॉन्च किया है। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, भारतीय समाचार पत्र एजेंसी के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बन गए हैं के राजा प्रसाद रेड्डी, बीस का करेक्ट आंसर होगा। फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, रुपया व्यापार के लिए आरबीआई की मंजूरी पाने वाला पहला ऋणदाता बैंक कौन सा बना है? तो ये बन गया है यूको बैंक, सी इसका करेक्ट आंसर है।
41 नंबर क्वेश्चन है, इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनेगी? तो इसका करेक्ट आंसर होगा जॉर्जिया मेलोनी जो है ये बनने वाली है, इसका करेक्ट आंसर होगा। इस पार्टी की जो नेता है जॉर्जिया मेलोनी है, जो इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बनने जा रही है। 42 नंबर क्वेश्चन है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2022 से किस अभिनेत्री को सम्मानित किया जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर है ये मिलने वाला है आशा पारेख को। दिग्गज अभिनेत्री आशा पारेख को 2020 के लिए बावनवें दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। और आशा पारेख एक प्रसिद्ध फ़िल्म अभिनेत्री, निर्देशक, निर्माता और एक कुशल भारतीय शास्त्रीय नृत्यांगना ये है। 43 नंबर क्वेश्चन है, टेनिस टूर्नामेंट लेवर कप 2022 का जो टाइटल है ये किसने जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये जीता है टीम वर्ल्ड के द्वारा, सी इसका करेक्ट आंसर है। 44 नंबर क्वेश्चन है, किस देश के शोधकर्ताओं ने चंद्रमा पर चेंज साइट नामक लूनर क्रिस्टल और परमाणु ऊर्जा स्रोत की खोज की है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये खोज की गई है चाइना के द्वारा, बीस का करेक्ट आंसर है। चीन ने चंद्रमा पर ज्वालामुखी मलबे और संभावित ईंधन स्रोत के बीच एक नए प्रकार के क्रिस्टल की खोज की है, जो पृथ्वी पर ऊर्जा के उत्पादन में क्रांति लाने में मदद कर सकता है। 45 नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की एकीकृत क्रायोजेनिक इंजन निर्माण सुविधा का जो उद्घाटन है ये कहाँ पर किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बेंगलुरु के अंदर किया गया है, 20 का करेक्ट आंसर है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने बेंगलुरु में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की 208 करोड़ लागत के रॉकेट इंजन निर्माण सुविधा का बेंगलुरु में उद्घाटन किया है। 46 नंबर क्वेश्चन है, बाल यौन शोषण के खिलाफ मेघ चक्र नामक अभियान को किसने चलाया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये चलाया गया है Central Bureau of Investigation CBI New Delhi के द्वारा। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। मेघ चक्र बाल यौन शोषण सामग्री के प्रसार और उसे साझा करने के खिलाफ केंद्रीय जांच ब्यूरो के द्वारा संचालित एक अखिल भारतीय अभियान ये है। 47 नंबर क्वेश्चन है, क्रिकेट टूर्नामेंट दिलीप ट्रॉफी 2022 का जो टाइटल है ये किसने जीत लिया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये जीता है वेस्ट जोन के द्वारा, ए इसका करेक्ट आंसर होगा। पश्चिमी क्षेत्र ने पहली पारी में पिछड़ने के बाद शानदार वापसी करके यहाँ फाइनल में दक्षिण क्षेत्र को दो सौ चौरानवे रन से करारी शिकस्त देकर दलीप ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नामेंट का जो टाइटल है ये जीत लिया है। 48 नंबर क्वेश्चन है, कचरे से खिलौने बनाने के लिए स्वच्छ टॉय कैथोन नामक प्रतियोगिता नामक जो प्रतियोगिता है इसको किसने लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा Ministry of housing and urban affairs के द्वारा जो है ये लॉन्च किया गया है। 49 नंबर क्वेश्चन है, संघाई सहयोग संगठन के सदस्य देशों के अभियोजक जनरल की 20वीं बैठक कहाँ पर आयोजित हुई है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये अस्ताना कजाकिस्तान के अंदर जो है आयोजित की गई है। 50 नंबर क्वेश्चन है, तकनीकी सफलताओं और नवाचारों को प्रदर्शित करने के लिए एक सप्ताह एक प्रयोगशाला नामक थीम आधारित अभियान को किसने शुरू किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये शुरू किया गया है जितेंद्र सिंह के द्वारा, यूनियन मिनिस्टर ये हैं। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने देश भर में तकनीकी सफलताओं और नवाचारों को प्रदर्शित करने के लिए एक सप्ताह एक प्रयोगशाला अभियान की घोषणा इन्होंने की है। तो ये था आज का हमारा सेशन। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको सारे क्वेश्चन क्विज के फॉर्मेट में अवेलेबल हो जाते हैं, तो यहाँ जाकर आप ज़्यादा से ज़्यादा उनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। I hope आपको सारे सेशंस पसंद आ रहे होंगे। अगर पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम एक नए सेशन के साथ में नए वीक में। Thank you.